हेलो दोस्तों, आखिरकार जवान का ट्रेलर रिलीज हो ही गया और कसम से खान साइब इस फिल्म की क्या गजब की मार्केटिंग कर रहे हैं। हफते दो हफते से हर रोज ट्रिटर पर ये बद कही शुरू हो ही जाती थी कि ट्रेलर आ जा रहा है, कल आने वाला है। जमाचम हैश्टेग्स बरसने लगते थे। पठान से ज्यादा बज इस फिल्म को लेकर पैदा हो चुका है और इस बार बिना किसी कॉंट्रोवर्सी कैसा हुआ है। न शारुखान ने को इंटर्व्यू दिया, न शहर शहर जाकर फिल्म का प्रचार किया, खुद को जनता से दूर रखकर सही वक्त पर जनता के एक्तम करीब पहुँच जाना मार्केटिंग की नई तर्कीब है, जिसमें शारुखान अवल साबित हो रहे हैं। और सबसे मज़ेदार है जवान को लेकर इतनी सारी बातें होने के बावजूद, अभी तक किसी को भी ठीक ठीक अंदाजा ही नहीं था किस फिल्म की आखिर कहानी क्या है। लेकिन मेरे लिए ट्रेलर में आई एक डायलॉग ने इस फिल्म की कहानी काफी हद तक रिवील कर दी है और वो रियल लाइफ इंस्पार डायलॉग है, बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बाप कर, जो कि ट्रेलर के आखिर में आता है और बैक ग्राउंड में क्लेवर नहीं होगा, बस हमें एंटर्टेर्मेंट की भूख को तरप्त करना होगा। द्वारा और बाद में चल कर वो उसका बदला लेते हैं, तब जब वे खुद उम्रदाराज होने लगते हैं और उनका हमशकल बेटा पुलिस में होता है, एकदम आखरी रास्ता की कहानी, तो इन जानकारियों के साथ अगर आप जवान का ट्रेलर फिर से देखेंगे, तो कि इससे बैतर होता कि ट्रेलर आता ही नहीं और उसकी जगा प्रिव्यू की ही तरहा एक मॉन्टाज हमें दिखा दिया जाता जिससे क्यूरॉसिटी चरम पर पहुँच जाती, लेकिन कोई नए एटली का डिरेक्शन ये दावा तो कर गी रहा है, कि एक टीज की एक रिवें स्टोरी टेलिंग का इस्तेमाल किया जाने वाला है, उपर से शारुखान इतने दमदार नजर आ रहे हैं, इतने कि उन्हें इस तरह के अतरंगी किरदारों में देखने के लिए ही थेटरों में लाइन लगने वाली है, एक ही फिल्म में रोमेंटिक हीरो भी, एक्शन हीरो और तो और एंटि हीरो भी, जिस तरह के रोल्स वे अपने करियर में अलग-अलग फिल्मों में करते रहे हैं, मुझे और आपको एक ही फिल्म में देखने को मिल रहे हैं, बताइए हमें और क्या चाहिए, बाकी विजह से तुपती भी किलर लग रहे हैं, और विक्रम में ज हीरो की हीरो गिरी वैसे भी काफी निखर जाती है, अनिरुद्द के गानों की जहा तक बात है, वो अभी तक कोई खास असर तो नहीं छोड़ पाए हैं, लेकिन उनका BGM एकदम धासू लग रहा है, वैसे भी उनकी फिल्मों के बैकग्राउंड स्कोर अलग ही लेवल के होत इसाइटिड तो कर ही देता है, जो कि मूल रूप से किसी भी ट्रेलर का असली काम होता है, तो मिलते हैं साज सितंबर को जवान के फिल्म रिवीउ के साथ, और देखते हैं कि जवान की ये जो सारी हैप बनी हुई है, बुर्ज खलीफा जितनी उची, वो वर्थ है भी ये नहीं, कॉमेंट सेक्शन में आप भी बताईए कि आपको ट्रेलर कैसा लगा, वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया,